नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel subhansh classes में। हम आपको अपने इस वीडियो में हिंदी दिवस के बारे में बताएंगे, हिंदी दिवस पर निबंध कैसे लिखें इस बारे में बताएंगे, इससे जुड़ी हुई कुछ महत्वपूर्ण बातें बताएंगे। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, यह वीडियो आपके लिए हिंदी दिवस पर बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, जिससे हमारे नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। हम सब का अभिमान है हिंदी, भारत माँ की शान है हिंदी। हम सबका अभिमान है हिंदी, भारत माँ की शान है हिंदी। इस स्लोगन के साथ हम स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। हम सब का अभिमान है हिंदी, भारत माँ की शान है हिंदी। हम अपने इस essay में पढ़ेंगे पांच हेडिंगों के बारे में। पहली हेडिंग होगी हमारी प्रस्तावना, दूसरा पॉइंट होगा हमारा हिंदी दिवस क्यों मनाया जाता है। पहला पॉइंट होगा हमारा प्रस्तावना, दूसरा पॉइंट होगा हमारा हिंदी दिवस क्यों मनाया जाता है, तीसरा पॉइंट होगा हमारा हिंदी दिवस का इतिहास, और चौथा पॉइंट होगा हमारा हिंदी भाषा का महत्व, और पांचवा पॉइंट होगा हमारा उपसंहार। तो वीडियो थोड़ा सा बड़ा होने वाला है, लेकिन आपको हिंदी के बारे में फुल नॉलेज मिलने वाली है, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। यदि वीडियो पसंद आए तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो पहला पॉइंट है हमारा प्रस्तावना। तो प्रस्तावना में क्या है हमारी, भारत में हर वर्ष चौदह सितंबर का दिन हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो भारत में हर वर्ष चौदह सितंबर का दिन हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो आपसे पूछा जा सकता है हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, तो चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? शिक्षक दिवस पाँच सितंबर को मनाया जाता है, पाँच सितंबर को। ये चीज़ें आपको याद रखने वाली हैं। हिंदी भारत की राष्ट्रभाषा है। भारत में हर वर्ष चौदह सितंबर का दिन हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। हिंदी भारत की राष्ट्रभाषा है और इसी दिन से इसे आधिकारिक रूप से भारत की राष्ट्रभाषा घोषित किया गया था। तो भारत की राष्ट्रभाषा कब घोषित किया गया था? उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में घोषित किया गया था इसे भारत की राष्ट्रभाषा। तो चौदह सितंबर चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को इसे आधिकारिक रूप में भारत की राष्ट्रभाषा घोषित किया गया था। इस कारण हर वर्ष चौदह सितंबर के दिन देश भर में हिंदी के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए तरह-तरह के कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं।
इस कारण हर वर्ष चौदह सितंबर के दिन देश भर में हिंदी के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए तरह तरह के कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। हिंदी दिवस क्यों मनाया जाता है? नेक्स्ट पॉइंट था हमारा, हिंदी दिवस क्यों मनाया जाता है? हिंदी दिवस क्यों मनाया जाता है? तो भारत कई वर्षों तक अंग्रेज़ों का गुलाम रहा है। आप सभी लोग जानते होंगे कि भारत कई वर्षों तक अंग्रेज़ों का गुलाम रहा है। इसी वजह से उस गुलामी का असर लंबे समय तक देखने को मिला, जिसका प्रभाव भाषा पर भी पड़ा है। यह स्वाभाविक है, यदि हम गुलाम होते हैं तो हमें अपना जो राजा होता है उसकी बात माननी होती है, उसकी भाषा का इस्तेमाल करना होता है। तो वो अंग्रेज़ थे, हमें उनकी भाषा का इस्तेमाल करना पड़ा। तो क्या है, भारत कई वर्षों तक अंग्रेज़ों का गुलाम रहा है, इसी वजह से उस गुलामी का असर लंबे समय तक देखने को मिला, जिसका प्रभाव भाषा पर भी पड़ा। हिंदी विश्व की चौथी सबसे ज़्यादा बोलने वाली भाषा है। तो हिंदी आपसे पूछा जा सकता है, विश्व की सबसे ज़्यादा बोलने वाली भाषाओं में हिंदी का स्थान कौन सा है? तो हिंदी का स्थान चौथा स्थान है। हिंदी विश्व की चौथी सबसे ज़्यादा बोलने वाली भाषा है। इसके बावजूद हिंदी को अपने देश में हीन भावना से देखा जाता है। हिंदी विश्व की चौथी सबसे ज़्यादा बोलने वाली भाषा है। इसके बावजूद हिंदी को अपने देश में हीन भावना से देखा जाता है। यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। आमतौर पर हिंदी बोलने वालों को पिछड़ा और अंग्रेजी बोलने वालों को आधुनिक तथा ज़्यादा पढ़ा लिखा समझा जाता है। यह तो सत्य बात है। आमतौर पर हिंदी बोलने वालों को लोग कहते हैं कि पिछड़े गांव के रहने वाले और अंग्रेजी बोलने वालों को कहते हैं ये बहुत पढ़े लिखे होंगे, लेकिन ऐसा नहीं कहना चाहिए, क्योंकि हमारी राष्ट्रभाषा हिंदी है, हम हिंदी का प्रयोग करते हैं तो हम छोटे या छोटे जाति के नहीं हैं। आमतौर पर हिंदी बोलने वालों को पिछड़ा और अंग्रेजी में बोलने वालों को आधुनिक तथा ज़्यादा पढ़ा लिखा समझा जाता है। इसी मानसिकता को बदलने के लिए हिंदी दिवस मनाए जाने लगा है।
इसी मानसिकता को बदलने के लिए हिंदी दिवस मनाया जाने लगा है। तो किस मानसिकता को बदलने के लिए? कि लोग ये ना समझे कि जो हिंदी बोलता है वो छोटी जात का है या कम पढ़ा लिखा है, जो अंग्रेजी बोलता है वो अधिक पढ़ा लिखा है। एक स्लोगन है, हिंदी विचारों की अभिव्यक्ति है, हिंदी विचारों की अभिव्यक्ति है, देश पर मर मिटने की शक्ति है। हिंदी विचारों की अभिव्यक्ति है, देश पर मर मिटने की शक्ति है। हिंदी का इतिहास, हिंदी का इतिहास क्या है, हिंदी का पूरा इतिहास बताएंगे, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है आपको। हिंदी दिवस का इतिहास और इससे दिवस के रूप में मनाए जाने का कारण बहुत पुराना है। हिंदी दिवस का इतिहास और इसे दिवस के रूप में मनाए जाने का कारण बहुत पुराना है। सन वर्ष 1918 में, वर्ष 1918 में महात्मा गांधी ने इसे जनमानस की भाषा कहा था। हिंदी भाषा को 1918 में महात्मा गांधी ने जनमानस की भाषा कहा था और इसे देश की राष्ट्रभाषा भी बनाने को कहा था। आज़ादी मिलने के दो वर्ष बाद 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा में एक मत से हिंदी को राजभाषा घोषित किया गया था। तो हिंदी को राष्ट्रभाषा कब घोषित किया था? आज़ादी मिलने के दो साल बाद सन 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा में एक मत से हिंदी को राजभाषा घोषित किया गया था। इसके बाद हर साल 14 सितंबर को हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो इसके बाद 14 सितंबर को हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाने लगा है। दरअसल 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी के पुरोधा व्यवहार राजेंद्र सिन्हा का पचासवां जन्मदिन था। तो राजेंद्र सिन्हा का पचासवां जन्मदिन था। वो कौन थे? जिन्होंने हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाने के लिए बहुत लंबा संघर्ष किया था। तो राजेंद्र सिन्हा का पचासवां जन्मदिन था। वो राष्ट्रभाषा को बनाने के लिए उन्होंने बहुत लंबा संघर्ष किया था। संविधान के भाग सत्रह के अध्याय की धारा तीन सौ तैंतालीस ए में हिंदी भाषा को राज्य भाषा बनाए जाने के संबंध में कुछ इस प्रकार लिखा गया है। तो आपसे कभी पूछा जा सकता है संविधान सभा में कौन से अध्याय में हिंदी को राज्य भाषा बनाए जाने के संबंध में लिखा गया है। तो संविधान सभा के सत्रहवें भाग में, संविधान सभा के सत्रहवें भाग में, सत्रहवें भाग के अध्याय की धारा तीन सौ तैंतालीस एक, तो धारा कौन सी है? तीन सौ तैंतालीस एक के तहत लिखा गया है हिंदी भाषा को राजभाषा बनाए जाने के संबंध में कुछ लिखा गया है। क्या लिखा गया है? संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी। क्या लिखा गया? संघ की भाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी। संघ के राजकीय प्रयोजनों के लिए प्रयोग होने वाले अंकों का रूप अंतर्राष्ट्रीय होगा। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, हिंदी के बारे में आपको सभी चीज़ें फुल नॉलेज मिलने वाला है। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जल्दी से कर लीजिए। नेक्स्ट पॉइंट था हमारा हिंदी भाषा का महत्व। हिंदी भाषा का क्या महत्व है? नेक्स्ट पॉइंट था हमारा हिंदी भाषा का महत्व। हिंदी भाषा विश्व की सबसे ज़्यादा बोले जाने वाली चौथी भाषा है। तो हिंदी भाषा कौन सी भाषा है? हिंदी भाषा विश्व की सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली चौथी भाषा है। हमारी हिंदी केवल भारत में ही नहीं बल्कि पूरे विश्व में प्रसिद्ध है। तो हमारी भाषा हिंदी भाषा जो है, हिंदी भाषा विश्व की सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली चौथी भाषा है। हमारी हिंदी केवल भारत में ही नहीं बल्कि पूरे विश्व में प्रसिद्ध है। हिंदी भाषा में ग्यारह स्वर और पच्चीस व्यंजन होते हैं। हिंदी भाषा में क्या होते हैं? हिंदी भाषा में ग्यारह स्वर और पच्चीस व्यंजन होते हैं और इसे देवनागरी लिपि में लिखा जाता है। हिंदी भाषा में ग्यारह स्वर और पच्चीस व्यंजन होते हैं, इसे देवनागरी लिपि में लिखा जाता है। हिंदी सबसे सरल भाषा है जिसे समझना सबसे आसान है। हिंदी हर एक भारतीय को आनी चाहिए क्योंकि इसमें हमें जीवन के आदर्श सिखाए हैं। हिंदी भाषा से ही अन्य भाषाओं का विस्तार हुआ है। तो हिंदी सबसे सरल भाषा है जिसे समझना सबसे आसान है। हिंदी हर एक भारतीय को आनी चाहिए क्योंकि इसने हमें जीवन के आदर्श सिखाए हैं। हिंदी भाषा से ही अन्य भाषाओं का विस्तार हुआ है।
सीखो जी भर के भाषा अनेक, सीखो जी भर के भाषाएं अनेक, पर मातृभाषा न भूलो एक। ये स्लोगन है। सीखो जी भर के भाषा अनेक, सीखो जी भर के भाषा अनेक, पर मातृभाषा न भूलो एक। बहुत अच्छा स्लोगन है, आप याद रखिएगा। सीखो जी भर के भाषा अनेक, पर मातृभाषा न भूलो एक। उपसंहार है, जहाँ अंग्रेजी एक विश्वव्यापी भाषा है, जहाँ अंग्रेजी एक विश्वव्यापी भाषा है और इसके महत्व को अनदेखा नहीं किया जा सकता। जहाँ अंग्रेजी एक विश्वव्यापी भाषा है और इसके महत्व को अनदेखा नहीं किया जा सकता, वहीं हमें यह भी नहीं भूलना चाहिए, वहीं हमें यह भी नहीं भूलना चाहिए कि हम सबसे पहले एक भारतीय हैं। तो हम क्या हैं? सबसे पहले एक भारतीय हैं और हमारी राष्ट्रभाषा का सम्मान करना हमारा परम कर्तव्य है। हम सबसे पहले एक भारतीय हैं और हमारी राष्ट्रभाषा का सम्मान करना हमारा परम कर्तव्य है। अतः हम सभी को उत्साह के साथ इस दिन को मनाना चाहिए। हिंदी पर है हमें अभिमान, हिंदी पर है हमें अभिमान, यही है हमारे देश की पहचान। हिंदी पर है हमें अभिमान, यही है हमारे देश की पहचान। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। यदि आपके माइंड में कोई भी समस्या है या किसी प्रकार की पढ़ाई से रिलेटेड कोई भी समस्या उत्पन्न हो रही हो तो आप हमें कमेंट करके बताइए, हम आपके सभी समस्याओं का फुल सोल्यूशन बताएंगे। यदि आपको किसी भी प्रकार के लेटर या एप्लीकेशन में प्रॉब्लम हो रही हो तो आप हमें कमेंट करके बताइएगा, हम आपको सभी प्रकार के लेटर एप्लीकेशन लिखना बता रहे हैं। आप हमारे चैनल पर यदि नहीं देखे तो चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट पर जाकर देख लीजिए, सभी प्रकार के लेटर और एप्लीकेशन मिल जाएंगे। धन्यवाद स्टूडेंट।